हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को HOSPITAL जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें।
हाँ सर, कहाँ से सर आप आए?
डॉक्टर साहब हम लोग MUSCAT सल्तनत OMAN से हम लोग आए हुए हैं।
जी।
जी।
और अ, कब से सर आप MUSCAT में हैं?
मैं हूँ 1977 से MUSCAT में हूँ, लाइट लास्ट 42-43 ईयर्स से।
राइट। या।
और इधर यूट्यूब में डॉक्टर साहब का वीडियो देख के हम लोग को बहुत ऐसा मन से हुआ कि जाके डॉक्टर को पर्सनली जाके मिले, ताकि जानकारी भी मिले, खुद के लिए भी कुछ कर सके, दूसरे को भी कुछ मदद रूप हो सके।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए हम लोग राजकोट से, गुजरात से दिल्ली आए हुए हैं और डॉक्टर साहब से मुलाकात हो गई, हम लोग का नसीब में था तो, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है।
हम्म। तो अभी अभी हमने पूरी प्रयास किए थे एक अच्छी वीडियो बनाने के लिए, वो नहीं हो पाया, तो मैं डायरेक्टली भी मोबाइल से शूट कर रहा हूँ, जिससे कि मैं इसको अटैच करूँ फिर, और मैं डालूंगा ही डालूंगा कि ये वीडियो डलनी चाहिए कि हमने एक प्रयास किए थे।
जी।
तो सर आप यहाँ से कब गुजरात गए थे? ए, गुजरात से कब गए थे? मुंबई या गुजरात से आप हो?
मैं गुजरात से हूँ और गुजरात से मैं गया था फर्स्ट टाइम 77 में, 23 अक्टूबर 77 को, और बाई सी गया था वो टाइम में, और अभी तक मैं उधर ही हूँ।
हाँ। या। राइट। या।
और उधर के हमारा जो अभी का जो सुल्तान है, हमारा जो राजा बोलते हैं उसको हम लोग, जो सुल्तान काबूस, वो बहुत अच्छे हैं।
या। हाँ।
ओमानी लोग भी उधर के बहुत अच्छे हैं, सबको हेल्प करते हैं।
चालीस साल इकतालीस साल सर रहना आसान काम नहीं है, और आपको उतना अच्छा लगा तभी आपने वहां रहे।
नहीं, उधर रुके हुए, इतनी गर्मी होने के बावजूद 50 डिग्री तक उन- जो जून जुलाई में टेम्परेचर हो जाती है, फिर भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उधर का रूलर सब लोग बहुत अच्छे हैं।
टेम्परेचर होती है वहाँ वहाँ यूट्यूब में आपने देखे और इतना दूर सर खींचे आए, आपको आने के बाद सर यहाँ कैसा लगा?
जी। इधर आने के बाद तो बहुत अच्छा लग रहा है, जैसे खाली मिले मगर हम लोग समझो ऑलमोस्ट अच्छे हो गए ऐसा लग रहा है, क्योंकि हम लोग तो खाली देख मिलने के लिए आए थे या सीडी लेने के लिए आए थे, बुक लेने के लिए आए थे, मगर इतना अच्छा महसूस हो रहा है कि हमारी तबीयत जैसे सुधर गई हो, बिल्कुल एक अच्छी फीलिंग आ रही है।
<laughs> राइट। हाँ। हाँ। एक अच्छी फीलिंग्स, एक अच्छी हीलिंग। मैडम बुक अंदर रह गया क्या?
हाँ।
अच्छा, एक बार दिखाइएगा जरूर। और हमने पूरी प्रयास किए कि हिंदी और जो किताब है ये सर, अच्छा ये DVD है, ये ये DVD आपको सर लेके सर कैसा अच्छा लग रहा है?
जो साहब, हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है। जो आपने इतनी मेहनत उठा के जो DVD बनाई हुई है, 10 साल की जहमत के बाद में जो बुक बनी है, तो ज़रूर हम लोग को भी फ़ायदेमंद रहेगी और हम लोग दूसरे को भी फ़ायदा फ़ायदा हो ऐसा सोचते हैं।
या या मुझे इतना अच्छा लग रहा है सर, आप लोग आए हो, मैंने कहा कि प्रयास नहीं छोड़ेंगे, आज तो वीडियो बना के ही छोड़ेंगे कि वो किसी कारण से अगर रिकॉर्डिंग नहीं भी हुआ, हम एक साथ में तीनों नहीं आ पाए, मगर मेरी ये प्रयास रही कि कम से कम आप दोनों का जो एक इतना मेहनत करके आए हो और जो संदेश हम देना चाहते हैं वो संदेश ये है कि अपने हाथ में अपनी स्वास्थ्य है, आप अपने हाथ को पहचानो तो किसी और के सामने आपको हाथ पताना नहीं पड़ेगा, हाथ फैलाना नहीं पड़ेगा।
जी जी। जी।
और मैडम आपका क्या कहना है?
मेरा ये कहना है, हमें यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगा और आप जो अपने हर वीडियो में बोलते हैं फ्रीडम टू hospital, तो उससे ही हम लोग हाँ इंस्पिरेशन होके यहाँ पे आ गए, खींचे चले आए और यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगा और हमारा भी भला हो, सबका भला हो, इसके लिए हाँ।
हाँ, इंस्पिरेशन हुई। तो एक टेक्निक अभी मैंने सिखाया कि किस तरीके से आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करोगे जिससे एंजाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस ये सब चला जाएगा, वो थोड़ा करके दिखाइए आप। हाँ, यानी हाथ मुट्ठी बंद करते हुए सांस अंदर लेनी है, फिर तीन सेकंड रोकनी है, हाथ की मुट्ठी खोलनी है, सांस छोड़ते हुए बाहर। फिर से दोबारा दोहराते हैं, गहरी सांसें अंदर। सर आप भी कर सकते हैं। हाँ, आप सांस अंदर गहराई से लें, हाथ की मुट्ठी बंद रखें, तीन सेकंड रोकें और फिर बाहर निकालें। यानी जो हमारी इंडेक्स फिंगर है वो जहां टच होती है मुट्ठी बंद करते समय, वो हमारा एड्रेनल ग्लैंड है, यानी ब्लड प्रेशर वहां से कंट्रोल होती है। और मिडिल फिंगर जहां टच होती है वो आपका किडनी को ठीक रखता है। रिंग फिंगर जहां टच होता है वो आपका डायबिटीज को ठीक रखता है। और राइट साइड का लिटिल फिंगर जहां टच होता है वो आपका लीवर को ठीक रखता है, गल ब्लैडर को ठीक रखता है। और लेफ्ट साइड जहां टच होता है वो आपके हार्ट को ठीक रखता है। दोस्तों, अपने हाथ के मुट्ठी के अंदर ही अपनी स्वास्थ्य छुपी हुई है। तो गहरी सांस लेते हुए अंदर लेना है, तीन सेकंड रोकनी है और फिर बाहर निकालनी है पूरी गहराई से। ऐसे कितने बार करनी है? दिन में कम से कम 200 बार करनी है, 200 टाइम्स करनी है। और एक कोशिश करिए धीरे धीरे करके, जैसे 50 बार किए, फिर 60 बार किए, ऐसे करके डायरी मेंटेन करिए, जिससे कि आप एक महीने में कम से कम 6000 बार, 6000 टाइम्स, यानी साल का 72,000 टाइम्स आपको सांस अंदर बाई फोर्स भरनी है, डीप ब्रीदिंग करनी है और फिर बाहर निकालनी है। अगर हम ऐसा कर सके तो हमारी जो पल्स रेट है 72 से आगे नहीं जाएगा, यानी 72 में ही रहेगा, यानी 72 टाइम्स हमारी हार्ट बीट होगी। यही चीज हमको किससे मिलेगी ना, हम अगर डीप ब्रीदिंग करेंगे, जो टेक्निक्स आपको बता रहा हूं, और मेरी उम्मीद है जो लोग भी इसको बाद में देखेंगे वो सारे लोग इसकी प्रयास करेंगे। एक टेक्निक सर दूसरा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया, वो है कि अगर हमको ब्रेन स्ट्रोक से बचनी है, हाई ब्लड प्रेशर से बचनी है, अगर हमको स्ट्रोक हो चुका है तब भी उससे रिकवरी हमको चाहिए, और हमको अच्छा नींद चाहिए, हमको एंजाइटी से दूर रहना है, हमको डिप्रेशन से दूर रहना है, कौन सा पॉइंट सर बताया?
और वो नक्शा पहले दिखाइए जो आपके हाथ में दिखाया हूँ। दोस्तों, यहाँ पर ये जो पॉइंट है ये आपका किस तरीके से है कि point number one cerebrum, point number two cerebellum, point number three inner side में पिट्यूटरी ग्लैंड, पॉइंट नंबर चार हो गया पिनियल ग्लैंड। यानी जो तीन नंबर पॉइंट है सबसे इंपॉर्टेंट है और इससे हम पैरालिसिस पेशेंट को भी ठीक करते हैं। इसके साथ साथ पॉइंट नंबर दो जो सेरिबेलम है, ये भी आपका पैरालिसिस केस में जब किसी को स्ट्रोक होता है, किसी को आपका हेमरेज होता है, तब भी हम इस पॉइंट का हेल्प लेते हैं।
जी।
तो हमने क्या किया, फॉर्मूला बनाया कि ये दोनों को जोड़ के आप दबा के रखना है और गहरी सांसें अंदर लेना है। तीन मिनट कम, तीन सेकंड कम से कम आप इसको रोकना है, फिर इसको लूज कर देनी है। सर करके दिखाइए। टाइट किया आपने दोनों थंब को, तीन सेकंड इसको रोके और रिलैक्स्ड हो गए। फिर से लिए, तीन सेकंड टाइट करके दबा के रखे और फिर रिलैक्स्ड हो गए। एक बारी में दस बार करना है, वन टाइम टेन बार करना है।
टेंथ
उसके बाद दिन भर में टेन टाइम्स करनी है।
टेन टाइम करना है।
इसका मतलब क्या हो गया, दस इंटू दस इक्वल टू सौ, सौ इंटू तीन सेकेंड इक्वल टू तीन सौ सेकेंड का ये टोटल कार्यक्रम है।
दिन में हंड्रेड सौ।
इससे आपका इंसोमेनिया दोस्तों दूर हो जाएगा, जिसको नींद नहीं होती उसका नींद का प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा, जिसका migraine है migraine ठीक हो जाएगी, जिसका दिमाग के अंदर कोई गड़बड़ी है वो ठीक हो जाएगी, एंग्जाइटी जैसे रहता है वो ठीक हो जाएगा। और एक तरह से शरीर हमारा अच्छा काम करेगा क्योंकि हमने हार्ड डिस्क को ठीक कर रहे हैं। अपना जो ब्रेन का हर पार्ट्स है वो सारे आपके ठीक हो जाएंगे एक प्रयास से।
जी।
तो दोस्तों ये जो चीज़ें आज हमने डिस्कशंस किए, दो चीज़ें, एक डीप ब्रीदिंग और दूसरा हो गया आपका थंब को थंब के साथ टच करके प्रेशर देना है और तीन सेकंड रोकनी है। ये टेक्निक आप सीखो। हमारी पूरी प्रयास थी कि हमने इसका वीडियो बना पाए, मैं भी उसमें पार्टिसिपेट करूं, मेरी भी वीडियो आ जाए, मगर अनफॉर्चुनेटली नहीं आया। मगर हम भी कम जिद्दी नहीं है, हम कुछ ना कुछ करके ही छोड़ते हैं।
जी।
और इसी, इसी जिद यानी अच्छे काम में अपने जीत को इस्तेमाल करो।
जी जी।
अपना जिद जो है उसको अच्छे काम में लगाओ और वो सीढ़ी में आप चढ़ सकते हो जो आपकी मंजिल है। इसी के कारण हमने एक अच्छी किताब बना पाए जिसका नाम रहा my health my in my hand. अगर उतना जिद्दी नहीं होते हम, ये सारी चीजें नहीं बना पाते। नौ घंटे का इसमें DVD है तीन, जिससे हम पूरे एक्यूप्रेशर सीख सकते हैं। अगर कोई दूर में है या नहीं आ पाते हैं, वो मंगवा के इसको सीखें और आपको लगेगा कि Dr. Darbesh आपको डायरेक्टली ट्रेनिंग दे रहा है। दस साल जो हमारी हेल्थ का जो किताब हमने बनाई गुरुजी का मेरा, वो भी एक बड़ी प्रयास है कि हम इक्यावन डिजीज को उसमें कवर किए हैं दोस्तों। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का किताब है, आप जरूर इसका फायदा उठाएं। तभी हमने जो मेहनत की है वो हमें लगेगा कि बहुत अच्छा है। और सबसे अच्छी बात है, हमारी जो चैरिटेबल ट्रस्ट है vision India two thousand forty seven charitable trust, जिससे हम यूट्राइन कैंसर पे और ब्रेस्ट कैंसर पे काम करते हैं, इसका सारा पैसा जो भी इससे प्रॉफिट आता है हम उस पे लेके उसको खर्च करते हैं लोगों के भलाई के लिए। तो दोस्तों, आप सबका हमारे साथ हाथ के साथ हाथ मिलाना और एक साथ में चलना ही आगे हमको हॉस्पिटल से बचाएगा, दवाई से बचाएगा, डॉक्टरों से बचाएगा। और इसी बात के साथ साथ मैडम और सर से मैं विदाई लेता हूं, आप लोगों से विदाई लेता हूं। फिर एक नई एपिसोड के साथ आपके साथ रूबरू होगी, फिर ता-, हमारी ताल्लुकात बढ़ेगी, प्यार बढ़ेगी, मोहब्बत बढ़ेगी। हम सब मिलके अस्पताल से दूर रहेंगे, क्योंकि हमारे हाथ में ही हमारी हॉस्पिटल है, हमारे हाथ में ही हमारी दवाएं है। दोस्तों, मेरी आवाज़ को पहचाने, चाहे मैं दिख रहा हूं या नहीं दिख रहा हूं, वो इंपॉर्टेंट नहीं है, मगर मेरी आवाज़ आपके दिल तक पहुंचे और आपके दिमाग के अंदर वो नशों को खोल दे, वो घर को खोल दे जहां से आपकी सफ़र शुरू हो, बिना अस्पताल के, बिना डॉक्टर के, बिना दवाई के, और एक नेचुरल तरीके से आप जिंदगी जियो जहां आपकी अच्छी स्वास्थ्य छुपी हुई है। आप सब कामयाब हो, यही मेरी दुआएं हैं। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात है, इतना दूर से इतने मोहब्बत, इतना अट्रैक्शन, इतना खिंचाव कि MUSCAT जैसे जगह से इतना दूर India आके हमारे साथ टाइम शेयर किए, इसके लिए सर और मैडम दोनों को मैंने बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, आभार प्रकट करता हूँ। इसके साथ साथ दोस्तों, मेरी जो लास्ट में एक लाइन बोलता हूँ कि अपने जीवन में एक पौधा जरूर लगाओ, किसी दुखियारी का दुख दूर करो और किसी और के लिए चाहे हफ्ते में हो, महीने में एक बार अस्पताल जाओ, उसको हेल्प करो, चाहे दो दवाई दे दो, दो फ्रूट्स दे दो, दो पैसे दे दो, कुछ ना है आपके पास तो उसके कंधे के ऊपर हाथ रख लो दोस्तों, तब भी आपको अस्पताल जीवन में अपने लिए जाना नहीं पड़ेगा। ये मैं आपके साथ वादा कर सकता हूं।
सही बात।
और मैडम, ये सही बोल रहा हूं?
सही बात, बिल्कुल
सही
सही सही बात
सही
बात है,
है।
बात है।
सर भी बोले। और इतने एक लंबा सफर उन्होंने इतना करके आए हैं यहाँ तक, उसके लिए और एक बार धन्यवाद देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।